हेलो दोस्तों, आज हम आपको पश्चिम बंगाल के पुरुलिया जिले में स्थित BEGUNKODAR रेलवे स्टेशन की डरावनी कहानी के बारे में बताने वाले हैं। इस कहानी की शुरुआत 1960 के दशक के अंत में होती है और आज भी यह लोगों के दिलों में डर पैदा करती है। लेकिन स्टोरी आगे बढ़े उसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और पास में जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस करना ना भूले, ताकि हम ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहे। उन्नीस की एक ठंडी रात थी जब BEGUNKODAR स्टेशन के पास सबसे पहली बार एक भूतिया आकृति देखी गई। एक सफेद साड़ी पहने महिला की आकृति को पटरी के किनारे चलते हुए देखा गया। रेलवे के कर्मचारियों और स्थानीय निवासियों का दावा था कि जैसे ही वह आकृति दिखाई देती, तुरंत ही गायब हो जाती थी। हर बार उसे देखने के बाद वहां ठंडक और एक अजीब सी खामोशी छा जाती थी। सबसे भयावह घटना तब घटी जब स्टेशन मास्टर ने उस भूतिया महिला को देखा। उसके कुछ ही दिनों बाद उसकी रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हो गई। उसकी मौत के बाद स्टेशन के कर्मचारियों में डर और भी बढ़ गया। कुछ ने दावा किया कि उन्होंने उस रात को स्टेशन मास्टर के चीखने की आवाजें सुनी थीं, लेकिन जब वे वहां पहुंचे तो उन्हें उसकी लाश मिली। स्टेशन मास्टर की मौत के बाद एक के बाद एक कई हादसे होने लगे। कई कर्मचारियों ने अपनी नौकरी छोड़ दी और स्थानीय लोग स्टेशन के आसपास जाने से कतराने लगे। रात में ट्रेनें इस स्टेशन से गुजरने से डरती थीं और धीरे-धीरे BEGUNKODAR एक सुनसान और भूतिया जगह बन गई।
आखिरकार रेलवे ने उन्नीस में BEGUNKODAR स्टेशन को बंद करने का फैसला किया। स्टेशन वीरान हो गया और इसकी इमारतें खंडहर में तब्दील हो गईं। लोगों ने इस जगह को भूतिया स्टेशन के नाम से पुकारना शुरू कर दिया। रेलवे ट्रैक पर जंग लग गया और स्टेशन एक डरावनी कहानी का प्रतीक बन गया। 2009 में ममता बनर्जी, जो उस समय की रेलवे मंत्री थीं, ने इस स्टेशन को फिर से खोलने का फैसला किया। उन्होंने भूतिया कहानियों को मात्र अफवाह बताकर खारिज कर दिया। लेकिन स्थानीय लोग और पर्यटक आज भी इस जगह को लेकर आशंकित हैं। कई लोग अब भी रात में वहां जाने से डरते हैं।
आज BEGUNKODAR रेलवे स्टेशन फिर से चालू है, लेकिन इसकी भूतिया कहानियां अभी भी लोगों को आकर्षित करती हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नया मिस्टीरियस हॉरर स्टोरी के साथ। बाय।